वेल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी एक और धमाकेदार और एक्स्क्रूजिव खबर के साथ एक बार फिर हमाँ सभी दर्श्कों के सामने हासिन है दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 का आज का जो एपिसोड है वो काफी शांदार होने वाला है क्यूंकि आज के एपि दोसली के साल पुरानी एक भूतनी रहती है, जिसका नाम है जूली और साती साथ वहां के मालिक होंगे हो सवेली के जमिनधार के किरदार में नजर आने वाले हैं, राहुल महाजन, राहुल महाजन की पहली पत्नी होंगी जूली और साथी साथ दूसरी पत्नी होंगी जैस्पिन बसीन जो की एक लोग भी और अरत है और घर के सारे के सारे सदस्ये जो हैं वो गैस के रूप में नज़राने वाले हैं मेहमान के रूप में नज़राने वाले हैं सुविधाओं को यूज करने के लिए उन्हें चार्जस करना होगा पे करना होगा जास्पिन बसीन और राहुल महाजन को और इसके साथी साथ हम आपको बता दें कि हर 17 के बस 50-50 कॉइंस होगे जिसके पास सबसे ज्यादा कॉइंस होंगे वो जो है वो कारे का वीजेता बन जाएगा सबसे पहले हम आपको बता दें कि जैस्विन बसीन और साती साथ राहुल महाजन को आपसे मती से ये वो नाम लेना होगा समय समय पर वो नाम लेना होगा जिने वो गेम से आउट करना चाते हैं और साती साथ उन्हें उनसे पैसा लेकर उन्हें गेम से आउट करना चाते हैं बेग बॉस के गाडन एरिया में भेजना चाते हैं ये कुछ इस तरह से प्रक्रिया होगा और साती साथ हम आपको बता देना चाते हैं कि सबसे पहले राहुल महाजन जैस्मिन बसीन जो है रूब साथी साथ उनके पास एक मौका होगा, उनके पास जितने भी कॉइंस हैं, उन कॉइंस की मदद से वो बिग बॉस के जो मुख्या हाउस है, यानि कि जो हवेली का अंदर वाला नसारा है, वो उसमें वापस से प्रवेश कर सकते हैं, यानि कि कैप्टेंसी रेस में दुबारा जा सकते हैं, लेकिन उन्हें जूली को मनाना होगा, जितने भी बाहर गये हुए सदस्य हैं, उनके पास एक मौका होगा, और साती साथ इसके बाद आप सभी दर्शक देखने वाले हैं, कि बहुत बड़ी फाइट होने वाली है, राक्वी सावन और राहुल महाजन के बीच में भी बहुत बड़ी फाइट होने वाली है, क्योंकि कॉइंस का ये खेल है, और कॉइंस का खेल है, हर एक सदसे जो है, वो कैप्तान बनना चाता है, जहां रूबीन दिलाय कैप्तान बनना चाती है, तो वहीं दूसरी और आप सभी दर्शक देखेंगे, कि राकी सावन भ कप्तान बनना चाते है, अब यहां पर प्रॉब्लम ये है, कि जो गेस्ट है, उनमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही सदस्य कप्तान की रेस में बन शामिल हो सकता है, इसलिए बहुत बड़ी फाइट होने वाली है, आज की कास रिपोर्ट में बस इतना ही